हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे और अपना जीवन आनंदमय जी रहे होंगे। तो बच्चों, आज इस अध्याय में पढ़ेंगे हम पत्र लेखन के विषय में, यानी कि लेटर राइटिंग। तो बच्चों, पत्र लेखन एक कला है। पत्रों के द्वारा ही हम अपने विचारों को दूसरों तक पहुंचाते हैं। अच्छा पत्र वह माना जाता है जिसमें पत्र लिखने वाला अपने विचारों को प्रभावशाली ढंग से प्रकट करता है। आइए पत्र लिखने से पहले कौन-कौन सी बातें ध्यान में रखनी है, इन्हें जान लेते हैं। जैसे सबसे पहली बात है, पत्र में लिखने वाले को अपना पूरा नाम तथा पता उपयुक्त स्थान पर लिखना चाहिए। अगला है, जिस व्यक्ति को पत्र लिखा जाता है उसके लिए उचित संबोधन जैसे पूज्य, पूजनीय, आदरणीय, महोदय, मान्यवर आदि शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। तीसरा है इसका नियम, जिस व्यक्ति को पत्र लिखा जाता है उसके लिए उचित अभिवादन जैसे नमस्ते, प्रणाम, चरण स्पर्श आदि का भी यथास्थान प्रयोग करना चाहिए। अगला नियम है, पत्र की भाषा सरल और स्पष्ट होनी चाहिए और पत्र में निरर्थक बातें नहीं लिखनी चाहिए। अगला नियम है इसका, पत्र के अंत में लिखने वाले को स्वयं के लिए उपयुक्त शब्द चुनने चाहिए, जैसे तुम्हारा मित्र, आपका आज्ञाकारी शिष्य, आपका पुत्र आदि। अगला नियम इसका है, प्रार्थना पत्रों में प्रार्थी को अधिकारी के प्रति सम्मानजनक भाषा का प्रयोग करना चाहिए। और अगला नियम, पत्र में छोटे-छोटे वाक्यों का प्रयोग अधिक करना चाहिए। अगला नियम है इसका, पारिवारिक पत्रों में आत्मीय तथा स्नेहयुक्त भाषा का प्रयोग करना चाहिए। ये तो थे पत्र लिखने के नियम। अब हम पढ़ेंगे पत्र के प्रकार। पत्र के दो प्रकार होते हैं। पहला है औपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र वे पत्र होते हैं जो व्यावसायिक या कार्यालय तौर पर लिखे जाते हैं। औपचारिक पत्रों के अंतर्गत निम्नलिखित पत्रों को शामिल किया जाता है, जैसे सरकारी पत्र, व्यावसायिक पत्र, नौकरी के लिए आवेदन पत्र, संपादकीय पत्र और शिकायती पत्र। दूसरे तरह के पत्र होते हैं अनौपचारिक पत्र। बच्चों, अनौपचारिक पत्र वे होते हैं जो सगे संबंधी, मित्रों या रिश्तेदारों को लिखे जाते हैं। इसके अंतर्गत निम्नलिखित पत्रों को लिया जा सकता है। वो होते हैं बधाई पत्र, शोक संदेश, सलाह संबंधी पत्र, आमंत्रण पत्र और किसी यात्रा का वर्णन संबंधी पत्र। आइए अब पत्र के अंग भी जान लें। बच्चों, पत्र के निम्नलिखित अंग होते हैं। पहला, पत्र लेखक का पता, दिनांक एवं दिन, अर्थात पत्र के ऊपरी बाएं कोने में पत्र लेखक का पता, दिन और दिनांक लिखा जाता है। दूसरा होता है संबोधन, अर्थात जिसे पत्र लिखा जाता है उसके लिए दिनांक के नीचे बाईं ओर संबोधन लिखा जाता है। तीसरा होता है अभिवादन, अर्थात अगली पंक्ति में कुछ जगह छोड़कर बाईं ओर अभिवादन लिखा जाता है। और चौथा होता है विषय वस्तु, अर्थात अभिवादन के बाद अगली पंक्ति में पत्र की विषय वस्तु लिखी जाती है। यह पत्र का मुख्य भाग होता है जिसमें पत्र लेखक अपने विचारों को लिखता है।
और पांचवा होता है पत्र का अंत, अर्थात पत्र के अंत में बाईं ओर संबंध सूचक शब्द तथा भेजने वाले का नाम लिखा जाता है। प्रार्थना पत्रों में नाम के नीचे बाईं ओर ही दिनांक भी लिखा जाता है। अब जानेंगे हम संबोधन, अभिवादन तथा समाप्ति, अर्थात अपने से बड़ों के लिए हम इन शब्दों में क्या शब्द लाएँगे। अर्थात अपने से बड़ों के लिए संबोधन शब्द होंगे पूज्य, आदरणीय, श्रीमान, मान्यवर आदि, और अभिवादन शब्द होंगे सादर प्रणाम, चरण स्पर्श आदि। समाप्ति के लिए अपने बड़ों के लिए क्या शब्द होंगे? आपका आज्ञाकारी, विनीत आदि। और अपने छोटों के लिए कौन से शब्द होंगे? अपने छोटों के लिए संबोधन शब्द होंगे प्रियवर, चिरंजीवी आदि, और अभिवादन शब्द होंगे शुभाशीर्वाद, सुखी रहो, प्रसन्न रहो आदि। समाप्ति शब्द होंगे तुम्हारा हितैषी, तुम्हारा शुभ चिंतक आदि। और बराबर वालों के लिए होंगे संबोधन शब्द प्रिय मित्र, स्नेही, प्रिय सखी आदि। अभिवादन शब्द होंगे नमस्ते, नमस्कार आदि। और समाप्ति शब्द होते हैं तुम्हारा मित्र, तुम्हारी सखी, आपका शुभेच्छु आदि। अगला है प्रार्थना पत्र में। प्रार्थना पत्र में संबोधन शब्द होंगे श्रीमान, मान्यवर, महोदय आदि। और समाप्ति शब्द होंगे प्रार्थी, भवदीय, आपका आज्ञाकारी शिष्य आदि। आइए औपचारिक पत्रों के कुछ उदाहरण जानें। पहला है स्कूल के प्रधानाचार्य को अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। इसे लिखेंगे सेवा में, अगली लाइन में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, केंद्रीय विद्यालय विकासपुरी, नई दिल्ली, यानी कि अपने स्कूल का नाम। विषय जरूर लिखेंगे इसमें, जैसे विषय है अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र। अगली लाइन में महोदय और अगली लाइन से पत्र शुरू करेंगे। निवेदन यह है कि कल शाम से बुखार आने और गला खराब होने के कारण मैं आज विद्यालय नहीं आ पाऊंगा। डॉक्टर ने कहा है कि मुझे ठीक होने में लगभग तीन दिन लगेंगे। अतः आपसे प्रार्थना है कि आप मुझे दिनांक डैश से डैश, अर्थात जो भी दिनांक आपने इसमें तीन दिन की लिखनी है वो आप लिखेंगे, तक का अवकाश प्रदान करने की कृपया करें। अगली लाइन में सधन्यवाद, उसके बाद अगली लाइन में आपका आज्ञाकारी शिष्य, अपना नाम लिखेंगे, नीचे कक्षा लिखेंगे और दिनांक डालना तो ना भूलें। अगला विषय है प्रधानाचार्य को चरित्र प्रमाण पत्र देने का अनुरोध करते हुए प्रार्थना पत्र। इसे भी शुरुआत ऐसे ही करेंगे, सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, सिटी मॉन्टेसरी स्कूल लखनऊ। विषय लिखेंगे फिर चरित्र प्रमाण पत्र देने के लिए अनुरोध। महोदय, अगली लाइन से पत्र शुरू। सविनय निवेदन है कि मैं डैश से आपके विद्यालय की, मतलब आप लिखेंगे कब से आप इस विद्यालय में पढ़ रहे हैं, डैश का कक्षा, कौन सी कक्षा का विद्यार्थी रहा हूँ। इस वर्ष मैंने डैश कक्षा की परीक्षा, आपने कौन सी कक्षा की परीक्षा पास की है वो लिखेंगे, डैश श्रेणी के साथ उत्तीर्ण की, आपकी श्रेणी कौन सी रही, प्रथम, द्वितीय, वो आप इसमें लिखेंगे। मेरे पिताजी का स्थानांतरण वाराणसी हो जाने के कारण मैंने वहाँ विद्यालय में प्रवेश हेतु आवेदन दिया है, जिसके लिए मुझे चरित्र प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। अतः आपसे निवेदन है कि मुझे चरित्र प्रमाण पत्र देकर कृतार्थ करें। नीचे लिखेंगे सौ धन्यवाद, आपका आज्ञाकारी शिष्य, कक्षा लिखेंगे और दिनांक लिखेंगे। अगला विषय हमारा स्थानांतरण प्रमाण पत्र के लिए प्रार्थना पत्र। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, Alfred public school, Azad road, Allahabad, Uttar Pradesh. विषय लिखेंगे स्थानांतरण प्रमाण पत्र के लिए अनुरोध। महोदय, अगली लाइन से पत्र शुरू करेंगे। निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय में छठी कक्षा का छात्र हूँ। मेरे पिताजी का यहाँ से जबलपुर यानी मध्य प्रदेश स्थानांतरण हो गया है। मैं भी अपने परिवार के साथ वहाँ जा रहा हूँ। वहाँ विद्यालय में प्रवेश के लिए स्थानांतरण प्रमाण पत्र यानी कि टीसी की आवश्यकता है। मैं कक्षा में सदैव प्रथम आता रहा हूँ। मैंने सांस्कृतिक और खेल कूद प्रतियोगिताओं में भाग लेकर कई पुरस्कार प्राप्त किए हैं। अतः आपसे निवेदन है कि मुझे स्थानांतरण प्रमाण पत्र प्रदान करने की कृपा करें। अगली लाइन में धन्यवाद, आपका आज्ञाकारी शिष्य, कक्षा और दिनांक लिखेंगे। अगला विषय स्कूल के प्रधानाचार्य को आर्थिक सहायता के लिए आवेदन पत्र। इसे भी ऐसे ही शुरू करेंगे। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, राजकीय उच्च विद्यालय, सुशांत लोक, गुरुग्राम। विषय लिखेंगे आर्थिक सहायता हेतु आवेदन पत्र। महोदय, और अगली लाइन से पत्र शुरू। निर्धन छात्र कोष से सहायता के लिए आवेदन प्रेषित करने हेतु सूचना शाम पट पर कल निकली सूचना के आधार पर मैं ये आवेदन पत्र आपकी सेवा में भेज रहा हूँ। मैं कक्षा छठी का छात्र हूँ। मैंने पांचवी कक्षा की परीक्षा 80 प्रतिशत अंक प्राप्त करके उत्तीर्ण की है। मेरे पिताजी की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है। वे कार्यालय में चपरासी हैं। उनकी कुल वार्षिक आय पैंसठ हजार रुपये है। मेरा बड़ा भाई कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से बीए कर रहा है। इतनी कम आय में परिवार का खर्च चलाने में और हम दोनों भाइयों की पढ़ाई का व्यय वहन करने में मेरे पिताजी को रात में भी मजदूरी करनी पड़ रही है। अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि मुझे निर्धन छात्र कोष से कम से कम तीन सौ रुपये की मासिक सहायता राशि प्रदान करने की कृपा करें। सधन्यवाद, आपका आज्ञाकारी शिष्य और कक्षा और दिनांक उसके बाद आप जरूर लिखेंगे। अगला विषय हमारा विद्यालय में खेल कूद की सामग्री की समुचित व्यवस्था करने हेतु प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र। इसे भी ऐसे शुरू करेंगे। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, जिला स्कूल, दरभंगा, बिहार। विषय लिखेंगे फिर खेल कूद की सामग्री की समुचित व्यवस्था कराने हेतु पत्र। महोदय, अगली लाइन से पत्र शुरू। सविनय निवेदन है कि हमारे विद्यालय में खेल कूद का पर्याप्त सामान उपलब्ध नहीं है। इससे सभी कक्षाओं के विद्यार्थियों को खेलने का यथोचित सामान नहीं मिल पाता है। इसी कारण विभिन्न प्रतियोगिताओं में भी हम अपना उत्कृष्ट प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं। खेलकूद के कालांश में विद्यार्थी सामान ना मिलने के कारण इधर उधर घूमते रहते हैं। इससे उनमें अनुशासनहीनता आ रही है और तथा वे कई बार आपस में झगड़ा करने लगते हैं।
आपसे विनम्रतापूर्ण प्रार्थना है कि इस और तत्काल ध्यान दें और खेल कूद विभाग में खेलने का पर्याप्त सामान उपलब्ध कराने की कृपा करें। सभी विद्यार्थी आपके आभारी रहेंगे। सधन्यवाद, आपका आज्ञाकारी शिष्य अपना नाम लिखेंगे, कक्षा लिखेंगे और दिनांक लिखेंगे। अगला विषय हमारा प्रकाशक को पुस्तकें मंगाने के लिए पत्र। सबसे पहले पता अपना लिखेंगे, जैसे 604 बटा तीन विवेक विहार देहरादून, दिनांक ज़रूर लिखेंगे आप। अब पत्र शुरू होगा सेवा में प्रबंधक निदेशक, premium publishing house, Rohtak road, New Delhi. महोदय और अगली लाइन से पत्र शुरू। हम आपके संस्थान द्वारा प्रकाशित निम्नलिखित पुस्तकों की आवश्यकता है। इन्हें वीपीबी द्वारा ऊपर लिखे गए पते पर भेजने का कष्ट करें। अब आप क्रम संख्या, पुस्तक का नाम और प्रतियाँ लिखेंगे, अर्थात आपको कितनी पुस्तकें चाहिए। जैसे पहली क्रम संख्या विहान भाग छः, दो प्रतियाँ, दूसरा व्याकरण परिचय छः, दो प्रतियाँ, तीन लिविंग साइंस सिक्स, दो प्रतियाँ, चौथा है न्यू इंग्लिश सिक्स, दो प्रतियाँ, पांचवा है मैथ्स मैजिक सिक्स, दो प्रतियाँ। अगली लाइन में पुस्तकों पर उचित छूट प्रदान करने की कृपा करें। सधन्यवाद, भवदीय। भवदीय में अपना नाम ज़रूर लिखें। अगला विषय है पानी की अनियमित सप्लाई तथा मटमैला व बहुत खारा पानी आने की शिकायत हेतु जल निगम अधिकारी को पत्र। शुरू करेंगे पत्र सेवा में अध्यक्ष महोदय, जल निगम राजपुर देहरादून महोदय। अगली लाइन से पत्र शुरू। निवेदन यह है कि क्षेत्र राजपुर में पिछले एक सप्ताह से पानी की सप्लाई नियमित रूप से नहीं हो रही है। दिन भर में केवल एक घंटे के लिए ही पानी आता है और उसका कोई भी कोई निश्चित समय नहीं है। पानी खारा और मटमैला आता है। ऐसा लगता है जैसे सीवर का पानी इसमें मिल रहा है। इससे बीमारियाँ बढ़ रही हैं। अतः आपसे निवेदन यह है कि इस मामले की जाँच कराकर अपने क्षेत्र में स्वच्छ पानी की उचित व्यवस्था करवाएँ। भवदीय अपना नाम लिखेंगे, राजपुर देहरादून। तो बच्चों, अनौपचारिक पत्रों के संबोधन को भी जान लेते हैं। जैसे पिता, चाचा, मामा, दादा के लिए संबोधन होगा पूजनीय, पूज्य, आदरणीय, अभिवादन होगा सादर चरण स्पर्श और संबोधन होगा आपका सुपुत्र, भतीजा, भांजा, सुपौत्र अथवा आपकी सुपुत्री, भतीजी, भांजी, सुपुत्री आदि। तथा माता, चाची, मामी, दादी के लिए संबोधन होगा पूजनीय, पूज्य, आदरणीय, अभिवादन होगा इनके लिए सादर चरण स्पर्श और संबोधन होगा आपका सुपुत्र, भतीजा, भांजा, सुपौत्र अथवा आपकी सुपुत्री, भतीजी, भांजी, सुपुत्री। मित्र सहेली के संबोधन होगा प्रिय और अभिवादन होगा सप्रेम नमस्ते और संबोधन होगा तुम्हारा मित्र तुम्हारी सखी। बड़ा भाई और बड़ी बहन के लिए संबोधन होगा आदरणीय अग्रज, आदरणीय अग्रजा और अभिवादन होगा सादर प्रणाम और समापन शब्द होंगे आपका अनुज और आपकी अनुजा। छोटा भाई और छोटी बहन के लिए संबोधन शब्द होंगे प्रिय अनुज, प्रिय अनुजा और अभिवादन शब्द होंगे स्नेहाशील, सुभाशीष, चिरंजीव आदि और समापन शब्द होंगे तुम्हारा अग्रज, तुम्हारी अग्रजा, तुम्हारा शुभ चिंतक और तुम्हारी शुभ चिंतिका।
चलिए अब अनौपचारिक पत्रों के भी कुछ उदाहरण पढ़ लेते हैं। जैसे पहला है, मित्र को बोर्ड की परीक्षा में प्रथम घोषित किए जाने पर बधाई पत्र। सबसे पहले पता लिखेंगे, माला भवन मेरठ, दिनांक लिखेंगे, फिर लिखेंगे प्रिय मित्र, अपने मित्र का नाम, अगली लाइन में सप्रेम नमस्ते और अगली लाइन से पत्र आरंभ होगा। आज ही समाचार पत्र में दिल्ली बोर्ड की सेकेंडरी परीक्षा का परिणाम देखने को मिला। मुझे देखकर सुखद आश्चर्य हुआ कि तुमने सभी विषयों में विशेष योग्यता प्राप्त करते हुए अट्ठानवे प्रतिशत अंक प्राप्त कर आज तक के सारे कीर्तिमान तोड़ दिए। तुम्हारी इस महान सफलता के लिए मैं अपनी तथा अपने परिवार के समस्त सदस्यों की ओर से तुम्हें हार्दिक बधाई देता हूँ। तुम्हारे परिश्रम तथा प्रतिभा को देखकर मुझे पूर्ण विश्वास था कि तुम बहुत अच्छे अंक प्राप्त करोगे, लेकिन इस बात की कल्पना नहीं की थी कि तुम अपनी इस महान सफलता से आश्चर्यचकित कर दोगे। आज हम सब तुम पर गर्व का अनुभव कर रहे हैं। ईश्वर से प्रार्थना है कि तुम भविष्य में भी इसी प्रकार सफलता प्राप्त कर जीवन के पथ पर अग्रसर होते रहो। अपने माता पिता को भी हम सबकी ओर से प्रणाम कहना तथा बधाई देना। उसके बाद नीचे लिखोगे तुम्हारा मित्र और अपना नाम लिखेंगे। अगला विषय है हमारा मित्र को जन्मदिन पर बधाई देते हुए पत्र। पता लिखेंगे पहले, जैसे शास्त्री नगर दिल्ली, दिनांक लिखेंगे और अपने मित्र का नाम प्रिय मित्र, सप्रेम नमस्ते, फिर पत्र आरंभ होगा। यहाँ सब कुशल है, जन्मदिन के लिए तुम्हारा निमंत्रण मिला, इसके लिए धन्यवाद। आज से ठीक पाँच दिन बाद तुम्हारा जन्मदिन आ रहा है। गत वर्ष की भांति इस वर्ष भी तुम अपना जन्मदिन बड़े आनंद से मनाओगे, ऐसा मेरा विश्वास है। गत वर्ष तुम भिवानी थे, परंतु अब तुम अपने पिताजी के स्थानांतरण के कारण रोहतक पहुँच गए हो। मेरी यह हार्दिक कामना थी कि मैं तुम्हारे जन्मदिन पर रोहतक आता, परंतु उसी दिन मेरी चचेरी बहन का विवाह है, अतः मैं उपस्थित नहीं हो पाऊँगा। मैं इस अवसर पर इस पत्र के माध्यम से तुम्हें हार्दिक शुभकामनाएँ भेज रहा हूँ। यह शुभ दिन तुम्हारे जीवन में उल्लास तथा नई आशाएँ लेकर आए, यही मेरी कामना है। चाची जी एवं चाचा जी को मेरी ओर से प्रणाम कहना, तुम्हारा मित्र और अंत में अपना नाम लिखेंगे। अगला विषय पत्र लेखन के लिए राष्ट्रपति द्वारा वीर बालक पुरस्कार से सम्मानित अपने छोटे भाई को बधाई पत्र। सबसे पहले पता, जैसे गोयल भवन इलाहाबाद, दिनांक लिखेंगे, प्रिय अनुज शुभाशीष, अगली लाइन से पत्र आरंभ। आज के समाचार पत्र में यह समाचार पढ़कर हृदय असीम प्रसन्नता से भर गया कि तुम्हें राष्ट्रपति द्वारा वीर बालक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मैं तुम्हें इस पुरस्कार प्राप्ति पर हार्दिक बधाई देती हूँ। तुमने यह पुरस्कार पाकर हमारे परिवार की गौरवशाली परंपरा को चार चाँद लगाए हैं। इससे हम सबका मस्तिष्क ऊँचा हुआ है। तुमने जिस बहादुरी का प्रदर्शन करके अपने साथियों की जान बचाई थी, वह घटना निश्चय ही अदम्य वीरता की।
वीरता की परिचायक है। मैं आशा करती हूँ कि तुम भविष्य में इससे भी अधिक महान कार्य करोगे। एक बार पुनः बधाई एवं शुभाशीष। तुम्हारी शुभ चिंतिका और अपना नाम लिखेंगे। अगला विषय हमारा विद्यालय के छात्रावास में रहने वाले छोटे भाई को परीक्षा में सर्वोच्च स्थान प्राप्त करने पर बधाई पत्र। पता लिखेंगे 112 बटा दो कृष्णापुरी मेरठ, दिनांक लिखेंगे ज़रूर। फिर लिखेंगे प्रिय अनुज शुभाशीष। अगली लाइन से पत्र आरंभ। मुझे जानकर अत्यंत हर्ष हुआ है कि तुमने विद्यालय की वार्षिक परीक्षा में सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है। इस शानदार सफलता पर मैं तुम्हें हार्दिक बधाई देता हूँ। ईश्वर तुम्हें भावी जीवन में इसी प्रकार सफलता प्रदान करते रहे। मुझे लगता है कि छात्रावास में रहकर तुम्हें पढ़ाई का अच्छा वातावरण प्राप्त हो सका है, लेकिन छात्रावास में रहते हुए मित्र बनाने में सावधानी बरतना। अच्छे मित्र पढ़ाई में सहायक होते हैं। स्वार्थी मित्र समय एवं धन का अपव्यय कराते हैं। अतः सत्संगति में रहकर अपने ज्ञान में वृद्धि करते रहना। तुम्हारी सफलता पर एक बार पुनः बधाई एवं आशीर्वाद। तुम्हारा शुभ चिंतक और अंत में अपना नाम लिखेंगे। तो बच्चों, हमने कितने औपचारिक और अनौपचारिक पत्र पढ़े। इस पाठ के माध्यम से आपको समझ में आया होगा कि पत्र आपको कैसे लिखने हैं। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।